वैक्सीन को लेकर राहुल गांधी ने सरकार पर साधा निशाना, कहा जुलाई आ गई पर वैक्सीन नहीं आई। स्वास्थ्य मंत्री हर्षवर्धन का जवाब, कांग्रेस पहले अपने बारे में सोचे, बाद में उठाए सवाल। राजस्थान में इंजीनियर के घर पर एसीबी की छापेमारी, 30 किलो सोना और 5 लग्जरी कारें बरामद, छापेमारी अभी भी जारी। जम्मू ड्रोन हमले की पाकिस्तान में रची गई थी साजिश, एयरफोर्स स्टेशन पर हमले का हाफिज सईद है साजिशकर्ता, आईएसआई का भी हाथ। पश्चिम बंगाल में चुनाव के बाद हिंसा पर कलकत्ता हाईकोर्ट का आदेश, पुलिस करे सभी पीड़ितों के केस दर्ज, राज्य सरकार कराए इलाज। हरिद्वार कुंभ फर्जी कोविड जांच केस में एसआईटी अब मेला प्रशासन से जुड़े अधिकारियों की भूमिका की करेगी जांच। कुंभ मेले में लाखों लोगों की बनाई गई थी फर्जी कोविड रिपोर्ट। नमस्कार, स्वागत है आपका News World India में, आपके साथ मैं हूं पारुल त्यागी। इजराइल ने दुनिया में पहली बार किसी सैन्य कार्रवाई में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का इस्तेमाल किया है। माना जा रहा है कि इजराइल का ये कदम भविष्य में होने वाले युद्धों का नक्शा ही बदल सकता है। इजराइल ने गाजा पट्टी में हमास चरमपंथियों के खिलाफ सैन्य कार्रवाई में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस युक्त ड्रोन का प्रयोग किया है। इस ऑपरेशन के दौरान इजरायली सेना ने गाजा पट्टी में बिना घुसे ही अपने लक्ष्यों को खोजकर उन्हें सफलतापूर्वक खत्म कर दिया है। इस हाइब्रिड और में शामिल इजरायली सेना के एक वरिष्ठ अधिकारी ने बताया कि ये पहली बार है जब एआई तकनीकी का व्यापक रूप से एक ऑपरेशन में इस्तेमाल किया गया है। इससे पहले एआई तकनीक का इस्तेमाल हमास के मिसाइल हमलों से बचाव और लक्ष्यों की पहचान करने के लिए किया गया था। इस ऑपरेशन में हमें जो अनुभव सीखने को मिले हैं उनका उपयोग हमले की सटीकता को और सुधारने के लिए किया जाएगा। कनाडा के आसमान में बने हीट डोम के कारण गर्मी ने 10,000 साल का रिकॉर्ड तोड़ दिया है। ब्रिटिश कोलंबिया प्रांत में तो पारा उनचास दशमलव चार चार डिग्री सेल्सियस तक रिकॉर्ड किया गया है। अत्यधिक गर्मी की वजह से एक दिन में 230 लोगों की जान चली गई है। ब्रिटिश कोलंबिया के प्रीमियर जॉन हॉर्गन ने मौत की पुष्टि करते हुए कहा कि उनके राज्य में तापमान के चरम तक पहुंचने की वजह से 230 लोगों की मौत हुई है। इस रविवार से पहले कनाडा में कभी भी तापमान 45 डिग्री सेल्सियस से ज्यादा नहीं गया था। तापमान का यह रिकॉर्ड साल 1937 में बना था, लेकिन इस बार 10,000 साल में एक बार फिर बनने वाले हीट डोम की वजह से तापमान उनचास डिग्री सेल्सियस को भी पार कर गया है। अधिकारियों का कहना है कि अकेले वैंकूवर में गर्मी की वजह से पैंसठ लोगों की जान गई है।
संयुक्त अरब अमीरात ने देश में काम करने वाले लाखों प्रवासी कामगारों को बड़ा झटका दिया है। दरअसल UAE ने गुरुवार को भारत, पाकिस्तान, बांग्लादेश, नेपाल, श्रीलंका, वियतनाम, नामीबिया, जाम्बिया समेत कई देशों के नागरिकों की यात्रा पर बैन लगा दिया है। UAE की सरकारी न्यूज एजेंसी ने इस बात की जानकारी दी है। UAE के विदेश मंत्रालय ने कहा है कि यात्रा सीजन की शुरुआत में कोरोना से बचाव के सभी उपाय अपनाने होंगे। UAE ने पिछले महीने ही तेरह देशों से यात्रा पर प्रतिबंध लगा दिया था। UAE के जनरल सिविल एविएशन अथॉरिटी ने अपने नोटिस में कहा है कि भारत, पाकिस्तान, नेपाल समेत तेरह देशों से यात्रा पर प्रतिबंध कोरोना महामारी को देखते हुए लगाया गया है। दुबई ने 19 जून को कहा कि जिन लोगों ने पिछले 14 दिनों में भारत की यात्रा करने वाले लोगों पर लगाए गए बैन में ढील दी जाएगी। दुनिया पर कब्जे का ख्वाब देख रहे चीन ने से आई एक खबर ने अमेरिका की चिंता बढ़ा दी है। इस खबर में बताया गया है कि चीन तेजी से मिसाइल क्षमता बढ़ाने में लगा हुआ है और इसी के तहत वो उत्तर पश्चिमी शहर यूमेन के पास एक रेगिस्तान में इंटरकॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइलों के लिए 100 से ज्यादा नए मिसाइलों का निर्माण कर रहा है। साइलो ऐसे स्टोरेज कंटेनर होते हैं जिनके अंदर लंबी दूरी तक मार करने वाली मिसाइलें रखी जाती हैं। इसका मतलब साफ है कि बीजिंग की योजना आने वाले दिनों में कई और खतरनाक मिसाइलों का परीक्षण करने वाली है। भारत में गुरुवार को छियालीस हजार तीन सौ आठ मरीजों की कोरोना रिपोर्ट पॉजिटिव आई है। वहीं अट्ठावन हजार चार सौ चौहत्तर मरीज ठीक हुए हैं और आठ सौ तिरालीस की मौत हो गई है। इसके साथ ही एक्टिव केस यानी कि इलाज करा रहे मरीजों की संख्या तेरह हजार सत्ताईस है। अब पांच लाख से ज्यादा मरीजों का इलाज अभी भी चल रहा है। बता दें देश में इस महामारी से जान गंवाने वालों का आंकड़ा चार लाख के पार पहुंच गया है। इनमें से सबसे ज्यादा एक लाख बाईस हजार मौत महाराष्ट्र में हुई है। कोरोना की दूसरी लहर दस मार्च से शुरू हुई थी, तब तक देश में इस महामारी से एक लाख अट्ठावन हजार मौतें हो चुकी थी, यानी कि दूसरी लहर में करीब दो लाख पचास हजार लोगों ने जान गंवाई है। रूस के राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन ने कहा है कि पिछले सप्ताह ब्लैक सी की घटना के दौरान ब्रिटेन के शिप के साथ अमेरिका का निगरानी विमान भी काम कर रहा है। मॉस्को ने कहा कि इसके एक शिप ने चेतावनी स्वरूप गोलीबारी की और 23 जून को ब्रिटेन के डिस्ट्रॉयर शिप डिफेंडर के रास्ते में वॉरप्लेन ने बम गिराए ताकि क्रीमिया प्रायद्वीप के नजदीक से वो शिप बाहर निकल जाए। वहीं ब्रिटेन ने इन घटनाओं से इनकार किया और कहा कि उसके शिप पर गोलीबारी नहीं हुई और वो यूक्रेन की जल सीमा में ही था। ये पूछने पर भी क्या इस घटना से तीसरे विश्व युद्ध छिड़ सकता है, पुतिन ने कहा कि यदि रूस ने ब्रिटेन के वॉरशिप को मार के डुबो भी दिया तो इसकी संभावना नहीं है, क्योंकि पश्चिमी ताकतों को पता है कि वैश्विक लड़ाई में वो कभी जीत नहीं सकते हैं।
इंडोनेशिया के एक प्रांत में डेमोक्रेटिक कानून की जगह इस्लामिक कानून लागू है। बेहद सख्त सजा की वजह से यहाँ बिना फांसी और सिर कलम के अक्सर गुनाह करने वालों की जान पर बनाती है। अवैध संबंधों का मामला सामने आने के बाद यहाँ महिला और उसके पुरुष साथी को जनता की भीड़ के बीच सरेआम सौ सौ कोड़े मारे जाते हैं। ऐसा ही एक मामला सामने आया है, जहाँ शादी से पहले शारीरिक संबंध बनाने की वजह से एक महिला को ऐसी सजा सुनाई गई। वहां पर मौजूद लोगों के मुताबिक कोड़े लगने के बाद महिला ने वहीं दम तोड़ दिया, जिसकी पहचान सार्वजनिक नहीं की गई है। चीन में स्काई ट्रेन को बिल्कुल नई टेक्नोलॉजी द सस्पेंशन रेलवे पर आधारित तैयार किया गया है। यानी ये जमीन पर नहीं बल्कि हवा में बिछाई गई रेल लाइन से लटकती हुई आगे बढ़ती है। ये ट्रेन एक साथ काफी यात्रियों को सफर कराने की क्षमता भी रखती है। बता दें, हाई स्पीड बुलेट ट्रेन बनाने के लिए चीन को दुनिया में जाना जाता है। अब इसी चीन ने ऑटोनॉमस स्काई ट्रेन बनाकर एक और रिकॉर्ड बना लिया है। चीन ने पहली ऑटोनॉमस ऑल्ट एक सौ सैंतालीस स्काई ट्रेन और ऑल्ट 138 को तैयार कर दिया है, जो जमीन पर नहीं बल्कि हवा में चलेगी। ये खास तौर पर छोटे शहरों के लिए बनाई गई है। इसकी डिजाइन चीनी लोगों को कुछ ज्यादा ही पसंद आ रही है, क्योंकि इस ट्रेन के डिब्बों को काफी हद तक जॉइंट पांडा का रूप दिया गया है। ये ना सिर्फ आकर्षक टॉय लुक की वजह से लोगों को अपनी ओर खींचेगा, बल्कि काफी स्पेशियस भी होगा। पाकिस्तान के राष्ट्रपति आरिफ अल्वी ने भारत पर अफगानिस्तान शांति वार्ता को रोकने की कोशिश करने का आरोप लगाए हैं। उन्होंने कहा कि भारत अब भी बिगाड़ने वाली भूमिका निभा रहा है। वो अफगानिस्तान में शांति के प्रयासों को पटरी से उतारने की कोशिश कर रहा है। अमेरिकी सेना की वापसी के बाद पाकिस्तान अफगान शांति वार्ता के जरिए अपने सहयोगी तालिबान को सत्ता में बिठाने का सपना देख रहा है। पाकिस्तान और तालिबान के संबंध जगजाहिर हैं। कुछ ही दिनों पहले ही पाकिस्तान के आंतरिक मंत्री शेख रशीद ने एक इंटरव्यू में बताया था कि तालिबानी आतंकियों के परिवार पाकिस्तान में रहते हैं। इतना ही नहीं, पाकिस्तान के विदेश मंत्री शाह महमूद कुरैशी ने तो खुलकर स्वीकारा हुआ है कि पाकिस्तान सरकार के तालिबान के साथ द्विपक्षीय संबंध है। एक टीवी चैनल को दिए गए इंटरव्यू में आरिफ अल्वी ने भारत पर पाकिस्तान और अफगानिस्तान के बीच अविश्वास पैदा करने की कोशिश करने का भी आरोप लगाया है। उन्होंने कहा कि पुराने समय में भी भारत ने पाकिस्तान और अफगानिस्तान के बीच संबंधों को नुकसान पहुंचाने और उन्हें बिगाड़ने का काम किया है। भारत चाहता है कि अस्थिर अफगानिस्तान पाकिस्तान के लिए एक अड़चन बना रहे हैं। राष्ट्रपति अल्वी ने अफगानिस्तान के राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार हमदुल्ला मोहिब से पाकिस्तान के खिलाफ आरोप लगाने और भड़काऊ बयान देने से बचने की अपील की है। उन्होंने कहा कि इस तरह का व्यवहार अनुचित है और उन्हें सावधानी और संयम बरतना चाहिए।
Serum Institute of India की वैक्सीन कोविशील्ड लगवाने वाले अब यूरोपीय देशों की यात्रा पर जा सकेंगे। यूरोपीय संघ के सात देशों और स्विट्जरलैंड ने भारत की कोरोना वैक्सीन कोविशील्ड को मान्यता दे दी है। इन देशों में कोविशील्ड को मंजूरी मिल चुकी है। कोविशील्ड को स्विट्जरलैंड के अलावा Australia, Germany, Slovenia, Greece, Iceland, Ireland और स्पेन में भी मंजूरी मिल चुकी है। बता दें कि यूरोपीय संघ की डिजिटल कोविड प्रमाण पत्र रूपरेखा गुरुवार से प्रभाव में आएगी, जिसके तहत कोविड नाइन्टीन महामारी के दौरान स्वतंत्र आवाजाही की अनुमति होगी। भारत ने समूह के सत्ताईस सदस्यों राष्ट्रों से कहा था कि कोविशील्ड और कोवैक्सीन के टीके लगवा चुके भारतीयों को यूरोप की यात्रा करने की अनुमति देने पर वो अलग-अलग विचार करें। उन्होंने कहा कि भारत ने ईयू के सदस्य देशों से अनुरोध किया है कि कोविन पोर्टल के माध्यम से जारी टीकाकरण प्रमाण पत्र को स्वीकार किया जाए। फिलहाल के लिए इतना ही। आप देखते रहिए News World India.